मिनी छिपरौली के उपनाम से मशहूर फतेहपुर सीकरी के चौधरियों में बगावत के सुर उठने की बात कोई नई नहीं है। जब भी चुनाव आते हैं, प्रत्याशियों की घोषणा होते ही यहाँ चौधरी बगावत का झंडा बुलंद कर लेते हैं। लेकिन पिछले एक दशक में बगावत का अंदाज बदल गया है। अब चौधरियों की बगावत पार्टी प्रत्याशी के प्रति होती है, न कि किसी दल के प्रति।
मिनी छपरौली के उपनाम से मशहूर फतेहपुर सीकरी के चौधरियों में बगावत की सुर उठने की बात कोई नई नहीं है। जब भी चुनाव आते हैं, प्रत्याशियों की घोषणा होती है तो यहाँ के चौधरी बगावत का झंडा बुलंद कर लेते हैं। लेकिन पिछले एक दशक में बगावत का अंदाज बदल गया है। अब चौधरियों की बगावत पार्टी प्रत्याशी के प्रति होती है, न कि किसी दल के।
नहीं, देखिए एक बात आओ, <clears throat> ये इसमें बगावत कहाँ आपको नजर आती है? लोकतंत्र में देश के प्रधानमंत्री 24 घंटे अपने 24 घंटे 365 दिन अपना काम करते हैं और वो अपने सांसदों से, अपने प्रत्याशी से, अपने समर्थकों से, अपने कार्यकर्ता से भी ये उम्मीद करते हैं कि जितना मैं काम करता हूं मेरे कार्यकर्ता उतना काम करें। मैं उनको अनुसरण करके मैं क्षेत्र में बगैर किसी दायित्व के साथ इतना प्रचार प्रसार पार्टी का करता हूं, तो क्या मेरा दायित्व नहीं बनता है कि मैं टिकट मांगूं?
चौधरी रघुनाथ सिंह महाविद्यालय में प्रत्याशियों के नाम की घोषणा के बाद बुलाई गई महापंचायत की तस्वीर 2019 लोकसभा चुनाव में भी देखने को नजर आई थी। उस समय भी पूर्व सांसद चौधरी बाबूलाल की दावेदारी को अनदेखा कर राजकुमार चाहर को भाजपा की ओर प्रत्याशी घोषित किया गया था और मोदी लहर में भाजपा प्रत्याशी राजकुमार चाहर को भारी मतों से जीत मिली थी। लेकिन इस बार तस्वीर भले ही पुरानी हो, लेकिन कार्यकर्ताओं का मिजाज कुछ बदला बदला सा नजर आया। महापंचायत के दौरान पांचों विधानसभा क्षेत्र से आए पदाधिकारी, कार्यकर्ताओं और लोगों ने भाजपा प्रत्याशी के पांच साल के कार्यकाल पर जमकर सवाल खड़े करते हुए उनसे पांच साल का हिसाब मांगा। वहीं दूसरी ओर भाजपा नेता डॉक्टर रामेश्वर चौधरी का कहना है कि वह पार्टी और पार्टी की नीति और सिद्धांतों के प्रति विश्वास रखते हैं और ऐसा कोई कदम उठाना नहीं चाहते हैं जिससे पार्टी को कोई नुकसान हो। लेकिन इस बीच उन्होंने पार्टी के प्रत्याशी के नाम पर जरूर सवाल खड़े करते हुए फतेहपुर सीकरी लोकसभा के अंतर्गत आने वाले पांचों विधानसभाओं के पुनर्सर्वे करने की बात जरूर कही।
और वर्तमान में सांसद वो कितना काम करते हैं इसका जवाब वो खुद दें, कितना जनता के बीच में जाते हैं, कितना उन्होंने विकास काम करते हैं। और ये सवाल मैंने जनता जनार्दन से आपके सामने पूछे, मीडिया के साथियों के सामने पूछे, जनता जनार्दन का आपने फैसला देखा है, तो मुझे कहने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो जनता का फैसला होगा वो अंतिम होगा और सिरोधार्य होगा।
उन्होंने जनता से अपील की कि वह अपने मन की बात को आलाकमान के सामने किसी न किसी माध्यम से जरूर रखें और उसे ही चुनें जो उनके सुख दुख का साथी हो। भले ही उनके नाम की घोषणा ना हो, लेकिन वास्तविक और सही सर्वे के बाद पार्टी जिस भी नाम की घोषणा करेगी, उनके समर्थक और उनके क्षेत्र की जनता उस प्रत्याशी को सर आंखों पर बिठाने का काम करेंगी। SEA NEWS के लिए अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल seanews के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें।